Hello kids, welcome back my YouTube channel. कैसे हो आप सब? Today we are going to learn daily use English short sentences practice. So get ready to learn.
हमारा
पहला सेंटेंस है enjoy your life. Enjoy your life का हिंदी में मतलब होता है जीवन का आनंद लो। एंजॉय योर लाइफ, जीवन का आनंद लो। Next sentence is don't trust. Don't trust का हिंदी में मतलब होता है भरोसा मत करो। डोंट ट्रस्ट का हिंदी में मतलब होता है भरोसा मत करो। Next sentence is don't hesitate. Don't hesitate का हिंदी में मतलब होता है हिचकिचाओ मत। डोंट हेजिटेट का हिंदी में मतलब होता है हिचकिचाओ मत। Next sentence is I am very tired. I am very tired का हिंदी में मतलब होता है मैं बहुत थक गया हूँ। I am very tired का हिंदी में मतलब होता है मैं बहुत थक गया हूँ। Next sentence is I don't know. I don't know का हिंदी में मतलब होता है मुझे नहीं पता। I don't know का हिंदी में मतलब होता है मुझे नहीं पता। Next sentence is don't abuse. Don't abuse का हिंदी में मतलब होता है गाली मत दो। डोंट अब्यूज का हिंदी में मतलब होता है गाली मत दो। Next sentence is stop crying. Stop crying का हिंदी में मतलब होता है रोना बंद करो। स्टॉप क्राइंग का हिंदी में मतलब होता है रोना बंद करो। Next sentence is don't go there again. Don't go there again का हिंदी में मतलब होता है वहाँ दोबारा मत जाना। डोंट गो देयर अगेन का हिंदी में मतलब होता है वहाँ दोबारा मत जाना। Next sentence is speak again. Speak again का हिंदी में मतलब होता है फिर से बोलो। स्पीक अगेन का हिंदी में मतलब होता है फिर से बोलो। Next sentence is you can go. You can go का हिंदी में मतलब होता है तुम जा सकते हो। यू कैन गो का हिंदी में मतलब होता है तुम जा सकते हो। Next sentence is I am going. I am going का हिंदी में मतलब होता है मैं जा रहा हूँ या फिर मैं जा रही हूँ। I am going का हिंदी में मतलब होता है मैं जा रहा हूँ या फिर मैं जा रही हूँ। Next sentence is I need answer. I need answer का हिंदी में मतलब होता है मुझे जवाब चाहिए। आई नीड आंसर का हिंदी में मतलब होता है मुझे जवाब चाहिए। Next sentence is I understood. I understood का हिंदी में मतलब होता है मैं समझ गया या फिर मैं समझ गई। आई अंडरस्टूड का हिंदी में मतलब होता है मैं समझ गया या फिर मैं समझ गई।